नमस्कार दोस्तों, आप सभी का तहे दिल से स्वागत है हमारे YouTube channel SSB to success पर। हम एक बार फिर हाजिर हैं आपके लिए एक बेहतरीन वीडियो लेकर। राजपूत एक वीर जाति है जिसकी संस्कृति महान है। राजपूतों ने धर्म की रक्षा के लिए अपना सर्वस्व न्योछावर किया तथा जिनके इतिहास के बगैर इतिहास फीका पड़ जाता है। आज के हमारे मोटिवेशनल वीडियो के हीरो एक राजपूत ही हैं, जिन्होंने जंग और खेल के मैदान के साथ साथ राजनीति में भी अपना परचम लहराया। दोस्तों, बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जिन्हें दो तरीकों से देश की सेवा करने का मौका मिलता है। आज का हमारा ये वीडियो डेडिकेट है Col Rajyavardhan Singh Rathore को, जिन्हें दोनों तरीकों से देश की सेवा करने का मौका मिला और इन्होंने इसे बखूबी निभाया। पहले सेना में रहकर इन्होंने देश की सेवा की तथा फिर एक राजनेता बनकर। आज के इस वीडियो में हम Col Rajyavardhan Singh Rathore के गौरवशाली जीवन के बारे में विस्तार से जानेंगे। कैसे ये एक आर्मी ऑफिसर से शूटर बने तथा क्यों इन्होंने पॉलिटिक्स में आने का फैसला किया। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लें and click on bell icon to never miss a video from SSB to success. चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो की शुरुआत करते हैं कर्नल राठौड़ के बचपन से। कर्नल राठौड़ का जन्म 29 जनवरी 1970 को जैसलमेर, राजस्थान में हुआ था। इनके पिता लक्ष्मण सिंह राठौड़ हैं, जो सेना में ऑफिसर थे तथा कर्नल की रैंक से रिटायर हुए। He served in the infantry and fought in the 1971 Indo-Pak War. Rajyavardhan Rathore की माता मंजू राठौड़ हैं, जो एक टीचर थीं। बात करें राज्यवर्धन राठौड़ की एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की तो इन्होंने अपनी शुरुआती शिक्षा कंप्लीट करने के बाद National Defence Academy Pune and Infantry School Mhow से अपनी फर्दर स्टडीज़ कंप्लीट की। आपको बता दें कि इन्होंने बीए और साथ ही इन्हें instructor weapons grading techniques course की भी अच्छी नॉलेज है। 16 फरवरी 1997 में कर्नल राठौड़ की शादी गायत्री राठौड़ से हुई, जो बाय प्रोफेशन डॉक्टर है इन Indian Army. इनके एक लड़का मानवादित्य सिंह राठौड़ और एक लड़की गौरी राठौड़ है। अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इनके शानदार मिलिट्री कैरियर की। कर्नल राठौड़ के मिलिट्री कैरियर की शुरुआत उनके एनडीए के 77th course में दाखिले से हुई थी। एनडीए के थ्रू ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद उन्होंने इंडियन मिलिट्री एकेडमी देहरादून में फर्दर ट्रेनिंग की।
He was honoured with the Blazer of IMA award. आपको बता दें कि IMA में कर्नल राठौड़ को स्वॉर्ड ऑफ ऑनर से नवाजा गया for the best allrounder gentleman cadet. He was also the recipient of the Sikh regiment gold medal, जो best sportsman of the course को दिया जाता है। ट्रेनिंग पूरी करने के बाद 15 दिसंबर 1990 को राजवर्धन सिंह राठौड़ 9th grenadiers Mewar में कमीशन्ड हुए। आपको बता दें कि 15 दिसंबर 1992 में वे लेफ्टिनेंट तथा 15 दिसंबर 1995 में वे कैप्टन बने। उन्होंने 1999 का कारगिल वॉर लड़ा तथा उसमें अहम भूमिका निभाई। He was promoted to major on 15 December 2000। अपने आर्मी कैरियर में कर्नल राठौड़ जम्मू एंड कश्मीर के काउंटर टेररिस्ट ऑपरेशन का हिस्सा बने। साथ ही उनकी रेजिमेंट को साहसपूर्ण कार्य के लिए army chief citation and the governor of J&K citation award से नवाजा गया। 16 दिसंबर 2004 में वे लेफ्टिनेंट कर्नल बने। His final rank was of colonel on 1 May 2019। देश की मिलिट्री को सेवाएं देने के बाद तथा आर्मी में बहुत से अचीवमेंट्स प्राप्त करके राजवर्धन राठौड़ कर्नल की रैंक से रिटायर हुए। अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कर्नल राठौड़ के अमेजिंग स्पोर्ट्स कैरियर के बारे में। कर्नल राठौड़ को शूटिंग का शौक बचपन से ही था। जब उन्हें अपने शूटिंग के प्रति इंटरेस्ट के बारे में पता चला, तभी से उन्होंने अपनी इस स्किल को इम्प्रूव किया with a greater amount of practice. आपको बता दें कि राजवर्धन राठौड़ क्रिकेट भी काफ़ी अच्छा खेलते थे तथा उनका सिलेक्शन मध्य प्रदेश की रणजी टीम में भी हो गया था। आर्मी ज्वाइन करने के बाद 1998 में उन्होंने शूटिंग स्टार्ट की विथ फुल डेडिकेशन। सन 2002 में मैनचेस्टर में हुए कॉमनवेल्थ गेम्स में कर्नल राठौड़ ने गोल्ड मेडल जीता and set a new Commonwealth Games record of 192 targets out of 200। Colonel Rathore के इस रिकॉर्ड को अभी तक कोई शूटर नहीं तोड़ पाया है। 2002 में मैनचेस्टर में ही उन्होंने डबल ट्रैप पेयर में भी गोल्ड मेडल जीता था। वहीं कर्नल राठौड़ ने 2006 के मेलबोर्न कॉमनवेल्थ गेम्स में गोल्ड मेडल जीतकर कॉमनवेल्थ चैंपियन का टाइटल अपने नाम किया। मेलबोर्न कॉमनवेल्थ में ही उन्होंने विक्रम भटनागर के साथ टीम इवेंट में भी सिल्वर मेडल अपने नाम किया।
2004 में सिडनी तथा 2006 में कायरो में हुई वर्ल्ड शूटिंग चैंपियनशिप जीतकर राज्यवर्धन राठौड़ ने दो और स्वर्ण पदक हासिल किए। राज्यवर्धन राठौड़ का नाम हर भारतवासी की जबान पर था जब उन्होंने 2004 के एथेंस ओलंपिक्स में सिल्वर मेडल जीता। आपको बता दें कि वो भारत का पहला इंडिविजुअल सिल्वर था इन ओलंपिक्स। वहीं 2006 में स्पेन में हुई टॉप 12 शूटर्स की वर्ल्ड चैंपियनशिप में कर्नल राठौड़ ने ब्रॉन्ज मेडल जीता। आपको बता दें कि इन्होंने 2003 में सिडनी में हुई वर्ल्ड चैंपियनशिप में सिल्वर मेडल जीता। शूटिंग में ये मेडल भारत ने 40 साल के अंतराल के बाद जीता था। इससे पहले 1962 में कायरो में हुई वर्ल्ड चैंपियनशिप में बीकानेर के करनी सिंह ने सिल्वर मेडल जीता था। 2003 से 2006 में हुई एशियन क्ले टारगेट चैंपियनशिप में कर्नल राठौड़ ने लगातार 4 गोल्ड मेडल जीते। उन्होंने 2006 में दोहा में हुई एशियन गेम्स में इंडिविजुअल ब्रॉन्ज मेडल जीता। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इन्होंने 2002 से 2006 के बीच 25 इंटरनेशनल मेडल्स जीते at various championship for double trap. 2011 में कुआलालंपुर में कर्नल राठौड़ ने एशियन क्ले टारगेट चैंपियनशिप में पार्टिसिपेट किया तथा गोल्ड मेडल अपने नाम किया। कर्नल राठौड़ ने स्पोर्ट्स में इतने मेडल जीतने के बाद पॉलिटिक्स ज्वाइन करके देश की सेवा एक राजनेता बनकर की। मिलिट्री एंड स्पोर्ट्स कैरियर की तरह राजनीति में भी इन्होंने अपनी जिम्मेदारी को बखूबी निभाया। चलिए अब एक नज़र डाल लेते हैं इनके पॉलिटिकल कैरियर पे। सेना से रिटायरमेंट लेने के पश्चात इन्होंने 10 सितंबर 2013 में बीजेपी को ज्वाइन किया। साथ ही 2014 के लोकसभा इलेक्शन में ये एमपी बने फ्रॉम जयपुर रूरल कंस्टिट्यूएंसी। वहीं 9 नवंबर 2014 को इन्होंने Ministry of State for Information and Broadcasting की शपथ ली। स्पोर्ट्स में इनके अनुभव को देखते हुए इन्हें 3 सितंबर 2017 को मिनिस्ट्री ऑफ स्पोर्ट्स बनाया गया। स्पोर्ट्स मिनिस्टर का कार्य भी इन्होंने बखूबी निभाया तथा युवाओं को स्पोर्ट्स के प्रति और जागरूक बनाया। मई 2018 में इन्होंने Ministry of State for Information and Broadcasting का कार्यभार संभाला। कर्नल राठौड़ के शानदार military, sports and political career को देखकर आप ये तो जान ही गए होंगे कि इन्होंने बहुत से अवार्ड भी अपने नाम किए होंगे। चलिए एक नज़र डाल लेते हैं इनके अवार्ड्स एंड रिकॉग्निशंस पर। बात करें इनके मिलिट्री अवार्ड्स की तो सेना द्वारा इन्हें अति विशिष्ट सेवा medal, special service medal, operation Vijay medal, सैन्य सेवा मेडल इत्यादि से सम्मानित किया जा चुका है।
आपको बता दें कि 2005 में कर्नल राठौड़ को Padma Shri अवार्ड से नवाजा गया। वहीं 2004-5 में इन्होंने the major Dhyanchand Khel Ratna award अपने नाम किया। सन 2003-4 में इन्होंने अर्जुन अवार्ड जीता। साथ ही 2006 में मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया में हुए कॉमनवेल्थ गेम्स एवं 2008 में बीजिंग चाइना में हुए समर ओलंपिक्स में फ्लैग बियरर बनके इन्होंने इंडिया को रिप्रेजेंट किया। तो दोस्तों, कर्नल राठौड़ की बायोग्राफी देखने के बाद आप सब ये बात तो बखूबी समझ गए होंगे कि हमारे देश का जवान बॉर्डर पर दुश्मनों से लोहा लेने के साथ-साथ देश को एक राजनेता बनकर चलाने में भी पूरी तरह सक्षम है। आज तक आप कर्नल राठौड़ को सिर्फ Olympic medalist के रूप में ही जानते होंगे, बट इनके अचीवमेंट्स काफ़ी हैं जिन्हें आप इस वीडियो को देखकर जान ही गए होंगे। उम्मीद करते हैं आपको हमारी ये इंस्पिरेशनल वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, साथ ही इसे अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर शेयर भी करें ताकि हर एक देशवासी कर्नल राठौड़ के बारे में जान सके। मिलते हैं आपसे हमारे अपकमिंग वीडियो में। टिल then, जय हिंद।